जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको Factorial नंबर का प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा। तो इस प्रोग्राम को ना मैं रिकर्सन के थ्रू करके दिखाऊंगा आपको। तो अभी आपके माइंड में एक क्वेश्चन आता होगा कि Factorial का प्रोग्राम तो हम लूप यूज करके भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हो, लेकिन अगर आपको एग्जाम में बोल दे कि किसी भी नंबर का Factorial फाइंड करिए या फिर कोई भी रिपीटेड टास्क को परफॉर्म कराइए, जैसे नेचुरल नंबर फाइंड करिए, sum of n number find करिए, Factorial फाइंड करिए विदाउट यूजिंग लूप, तब आपको क्या करना होगा, तब आपको इसी रिकर्सन का यूज करना होगा। ये भी क्या करता है, रिपीटेड टास्क को ही परफॉर्म कराता है। इसमें बस हम फंक्शन के थ्रू उसी काम को करते हैं, एक फंक्शन अपने आप को ही कॉल करता है तो सेम लॉजिक रिपीट होता है। ठीक है, तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं ये होगा कैसे। ये बस लूप का ना अल्टरनेट में काम करता है। अगर आपको कोई लूप यूज करने से मना कर दे तब आप इसका यूज करिएगा। सबसे पहले हम सिंपल सा एक क्लास बना लेते हैं। मैंने ए नाम का बना लिया और ये हो गया अपना मेन मेथड। अभी मेन मेथड में आने के बाद मुझे एक नंबर इनपुट करना होगा। उससे पहले मैं एक मैसेज दे देता हूँ, तो उसके लिए मैं लिख रहा हूँ system dot out dot print. यहाँ पे मेरा मैसेज क्या होगा, एंटर एनी नंबर। हम कोई भी नंबर इनपुट करके ना उसका Factorial फाइंड कर सकते हैं इस प्रोग्राम का यूज करके। अभी मुझे रन टाइम में वैल्यू इनपुट करनी है, तो वैल्यू हम किस में इनपुट लेते हैं, वैल्यू हम इनपुट लेते हैं वेरिएबल में। इसका मतलब मुझे वेरिएबल बनाना होगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इंटीजर टाइप का एक नाम का यहाँ पे वेरिएबल बना रहा हूँ। इसी एन वेरिएबल में मैं ना जो भी नंबर इनपुट करूंगा वो स्टोर होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, रन टाइम में इसमें वैल्यू इनपुट करेंगे। उससे पहले मुझे स्कैनर क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना होगा। तो मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ स्कैनर न्यू कीवर्ड ऑब्जेक्ट बनाने के लिए, और यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, यहाँ पे लिखेंगे सिस्टम डॉट इन। तो स्कैनर क्लास का हमने न्यू कीवर्ड से ऑब्जेक्ट बनाया है, इस ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा है ये आर नाम का वेरिएबल। अभी इसी आर रेफरेंस वेरिएबल के थ्रू हम अपने वेरिएबल एन में क्या करेंगे, वैल्यू को इनपुट ले सकते हैं। नेक्स्ट इंट मेथड इंटीजर का मैंने यूज करा, इंटीजर वैल्यू मुझे इनपुट लेनी है। देखो अभी तक के प्रोग्राम ना हमने एक वैल्यू यूजर से इनपुट ले लिया है वेरिएबल में। तो स्कैनर क्लास के पैकेज को मुझे इंपोर्ट करना होगा क्योंकि मैं स्कैनर यूज कर रहा हूँ प्रोग्राम में। Import Java dot util dot scanner, ये पैकेज इंपोर्ट हो गया। इतना काम करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे रिकर्सन यूज करेंगे। रिकर्सन यूज करने के लिए हमें फंक्शन बनाना होगा। मैं क्या करूँगा, एक फंक्शन बनाऊंगा, उसका रिटर्न टाइप मैं इंटीजर दूंगा क्योंकि हमारा फंक्शन वैल्यू रिटर्न करेगा।
और फ़ंक्शन का नेम मैं क्या रखता हूँ? फ़ंक्शन का नेम मैं रखता हूँ फैक्ट। ये हमारे फ़ंक्शन का नेम है। और यहाँ पे मैं एक पैरामीटर भी पास करूँगा इंटीजर टाइप का, ठीक है? अपना पैरामीटर वेरिएबल का नेम क्या होगा? यहाँ पे लेट से एन ही ले लेता हूँ, ठीक है? हो गया। और इसकी भी बॉडी होगी, इसी के अंदर हम Factorial का वो लॉजिक लिखेंगे जिससे नंबर का Factorial फाइंड हो जाए। तो लॉजिक सिंपल सा है, कंडीशन लगाएँगे। इफ़ अगर हमारा n का वैल्यू वन होता है तब हमारा फ़ंक्शन क्या करेगा, बिना सोचे समझे वन रिटर्न कर देगा। क्यों? क्योंकि वन का Factorial वन ही होता है। ये हो गया अपना एक काम। अभी हमें क्या करना है, एल्स अभी एक पार्ट देना होगा। यहाँ पे हमारा अगर मान लो हमने कोई ऐसा नंबर इनपुट कर दिया जो वन से ग्रेटर है, तब एल्स पार्ट में आएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेम फ़ंक्शन फैक्ट को ना सबसे पहले कॉल करेंगे। ये हो गया अपना फैक्ट फ़ंक्शन। इसके अंदर मैं क्या करूँगा, एन की वैल्यू को एक डिक्रीज करूँगा। वैल्यू डिक्रीज करने के बाद मैं इसे फिर से मल्टीप्लाई कर दूँगा उसी एन के साथ। इतना लिखने के बाद हमें क्या करना होगा, इस वैल्यू को भी रिटर्न करना होगा। फिर से मैं क्या लिखूँगा यहाँ पे, रिटर्न। ये हमारा फाइनल रिजल्ट रिटर्न होगा Factorial का। तो यहाँ पे देखो गाइस, हमारा ये जो फैक्ट मेथड है ना, फैक्ट मेथड को यहाँ पे कॉल कर रहा, तो इसी को बोलते हैं रिकर्सिव मेथड। और ये जो पूरा कॉलिंग का टेक्निक है ना, इसी को रिकर्सन बोलते हैं। तो अपना Factorial का लॉजिक मैंने इस मेथड में डिफाइन कर दिया है। अब मुझे क्या करना है, मेन में जाके बस इसे कॉल करना है। तो मेन में चलते हैं। सबसे पहले फैक्ट को कॉल करने के लिए मेथड का नेम लिखेंगे। और देखो आप ध्यान से गाइस, मैंने यहाँ पे जो इसका डेफिनेशन दिया है ना, यहाँ पे मैंने एक पैरामीटर भी पास किया है इंटीजर टाइप का। तो मतलब मुझे यहाँ पे इंटीजर वैल्यू पास करना होगा। तो मैं तो नंबर इनपुट ले रहा हूँ इस वेरिएबल एन में, मतलब मैं इस एन को ही अगर यहाँ से पास कर दूँगा ना, जो वैल्यू इसमें इनपुट लूँगा वही वैल्यू यहाँ से पास होगा, यहाँ पे रिसीव हो जाएगा और उसी का Factorial यहाँ पे कैलकुलेट होगा। इतना करने के बाद अपने इस रिजल्ट को एक वेरिएबल रिजल्ट में मैं सेव कर लेता हूँ। ये हमारा फाइनल जो भी Factorial का रिजल्ट आएगा इसमें स्टोर होगा। अब इसी को हम क्या करेंगे, इसी को ना हम प्रिंट करेंगे। फाइनल रिजल्ट मैं मेन मेथड में प्रिंट कर रहा हूँ, आप चाहें तो अपने फैक्ट में ही कर सकते हैं। ये आपका होमवर्क है। आपको क्या करना है, इस फाइनल रिजल्ट को इसी में प्रिंट करना है, ठीक है। ये आपका असाइनमेंट हुआ। यहाँ पे एक मैसेज मैं क्या देता हूँ, मैसेज होगा factorial of factorial of given number, ठीक है। यहाँ पे हम आंसर ले रहे हैं गिवन नंबर। इतना देने के बाद कंकैटिनेशन ऑपरेटर प्लस और अपना वेरिएबल क्या है, अपना वेरिएबल है रिजल्ट। प्रोग्राम रेडी है, एक एक लाइन ड्राई रन करके समझाऊँगा, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। सबसे पहले सेव करके रिजल्ट दिखाता हूँ। क्लास का नेम डॉट जावा से मैंने डेस्कटॉप लोकेशन पे इसे सेव कर दिया। कंपाइल और रन करने के लिए मैंने अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लिया है। अभी यहाँ पे डेस्कटॉप लोकेशन पे मैं जाऊँगा, जावा सी क्लास का नेम डॉट जावा, मैंने एंटर मारा, देखिए प्रोग्राम कंपाइल हो रहा। यहाँ पे एक एरर आ गया है, एरर पढ़िए ध्यान से, non static method fact can not reference from a static context, line number 11 बोल रहा। यहाँ पे देखो ये नॉन स्टैटिक मेथड है, तो ये बिना ऑब्जेक्ट के कॉल नहीं हो सकता, तो मतलब मुझे क्लास ए का ऑब्जेक्ट बनाना होगा। ऑब्जेक्ट बनाने के लिए हम क्या करेंगे, क्लास का नेम लिखेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट रेफरेंस का नेम मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ओबीजे, ठीक है। न्यू लिखेंगे ऑब्जेक्ट बनाने के लिए और यहाँ पे फिर से क्लास नेम। क्लास ए का ऑब्जेक्ट बन चुका है। अब इसी ऑब्जेक्ट ओबीजे से हम क्या करेंगे, अपने मेथड को यहाँ पे कॉल कर देंगे। हो गया कॉल, मेथड कॉल हो गया ऑब्जेक्ट से, रिजल्ट रिजल्ट वेरिएबल में आ गया, हमने प्रिंट भी कर दिया। अभी देखिएगा गाइस कोई एरर हमें नहीं मिलेगा। यहाँ पे प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसे रन करने के लिए जावा और क्लास का नेम, एंटर एनी नंबर, इस मैसेज को थोड़ा ध्यान से पढ़िए, ये वही मैसेज है जो यहाँ से मैंने भेजा था। मैं नंबर इनपुट कर देता हूँ लेट से थ्री। तो Factorial ऑफ गिवन नंबर मतलब थ्री का Factorial यहाँ पे क्या बोल रहा है, सिक्स बोल रहा। चलो ड्राई रन करके बताता हूँ। सबसे पहले ओके कोई बात नहीं, इसे बड़ा कर देते हैं। सबसे पहले ना गाइस मैंने यहाँ पे इस एन वेरिएबल में एक नंबर इनपुट करा। एन में मैंने क्या इनपुट करा, थ्री इनपुट करा। यहाँ पे क्या होगा, नंबर इनपुट हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखो हमने ये डॉट था यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे ये मेथड कॉल हुआ। जैसे ही ये मेथड कॉल हुआ ना फैक्ट, तो यहाँ से मैंने एन को पास किया, मतलब यहाँ पे फैक्ट थ्री जा रहा है। ये बस आपको ड्राई रन करने के लिए लिख रहा हूँ। फैक्ट थ्री गया क्योंकि एन का वैल्यू थ्री है। उसके बाद ये मेथड का डेफिनेशन कहाँ है, यहाँ पे है। कर्सर यहाँ पे जंप करेगा। यहाँ पे एन का वैल्यू क्या है, यहाँ पे एन का वैल्यू थ्री है, क्योंकि हम यहाँ से जो भी भेजेंगे वही चीज इसमें रिसीव होगा। थ्री हुआ, कंडीशन देखो क्या थ्री इक्वल इक्वल वन है, कंडीशन फॉल्स हो गया, अपना ये इफ नहीं चलेगा, एल्स में आते हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है एन इंटू एन का वैल्यू क्या है, थ्री इंटू, उसके बाद यहाँ पे फैक्ट एन माइनस वन है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होगा फैक्ट, इसका मतलब हुआ फैक्ट टू, थ्री में वन माइनस करें। लेकिन यहाँ पे देखो फैक्ट मेथड फिर से कंपाइलर को मिल गया ना, तो अभी ये हमारा फिर से क्या होगा, मेथड एक बार कॉल होगा, सेम लॉजिक रिपीट होगा। तो यहाँ से इसको कॉपी करो और यहाँ पे पेस्ट कर दो। अभी यहाँ से फैक्ट में वैल्यू क्या जा रहा, टू जा रहा, तो अभी एन के पास क्या आएगा, यहाँ पे टू आएगा। कंडीशन देखो क्या टू इक्वल इक्वल वन है, कंडीशन अभी भी फॉल्स है। फिर एल्स में आएंगे हम, यहाँ पे एन इंटू एन का वैल्यू क्या है, अभी एन का वैल्यू टू है, into n fact n minus one. Fact हमने लिखा है एन माइनस मतलब टू में वन को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा यहाँ पे, वन बचेगा। उसके बाद यहाँ पे कंपाइलर को ना फैक्ट फिर से मिला है, कॉल हुआ है ये मेथड, यानी फैक्ट वन कॉल हो रहा। तो जब फिर कॉल हो रहा तो फिर क्या होगा, सेम लॉजिक यहाँ पे रिपीट करेगा। अभी यहाँ से वन पास हो रहा तो मतलब इस एन को क्या मिलेगा, इस एन को अभी वैल्यू क्या मिलने वाला है, वन मिलने वाला है। यहाँ पे ये वन मिल गया। कंडीशन देखिएगा क्या वन इक्वल इक्वल वन है, कंडीशन ट्रू। तो यहाँ से रिटर्न क्या हो रहा है, यहाँ से रिटर्न होगा वन। तो ये वन, ये वाला मेथड वन वहीं रिटर्न करेगा जहाँ से हमने इसे कॉल किया है। इसे हमने कॉल यहाँ से किया है। तो अभी इतने के जगह पे क्या आ जाएगा, फैक्ट वन के जगह पे आएगा वन, क्योंकि यहाँ से ये वन रिटर्न कर रहा। तो इसको हटाओ, यहाँ पे वन लिख दो, और यहाँ पे इसके जगह पे मतलब वन आ चुका है, टू इंटू वन मतलब टू हो चुका है। अभी यहाँ से ना रिटर्न होगा टू, तो ये वाला मेथड टू रिटर्न कर रहा है। तो इस मेथड को हमने कहाँ से कॉल किया है, इसे हमने यहाँ से कॉल किया है। तो यहाँ पे फैक्ट टू, फैक्ट टू का वैल्यू क्या रिटर्न हो रहा है, यहाँ से टू इंटू वन यानी टू रिटर्न हो रहा है। इतने के जगह पे आप क्या लिखो, टू लिख दो। उसके बाद ये यहाँ से क्या रिटर्न करेगा, three into two six return कर रहा। तो ये रिटर्न ये वाला मेथड कर रहा था। इस मेथड को हमने कहाँ से कॉल किया है, इस मेथड को ध्यान से देखो, हमने मेन से कॉल किया है, यानी यहाँ से कॉल किया है। तो अभी फैक्ट थ्री यानी फैक्ट थ्री है, एन का वैल्यू तो थ्री है, फैक्ट थ्री क्या रिटर्न कर रहा है, सिक्स रिटर्न कर रहा है, यहाँ से देख लो। तो यहाँ पे फैक्ट थ्री के जगह पे आपको क्या मिलेगा, सिक्स मिलेगा। ये सिक्स अपने रिजल्ट में स्टोर हो गया यहाँ पे, और हमने उसी को प्रिंट करा तो यहाँ पे रिजल्ट देखो सिक्स प्रिंट हुआ है। किसी भी नंबर का आप यहाँ पे Factorial फाइंड कर सकते हो। जैसे मैंने सेवन डाला तो सेवन का Factorial 5040 आया है। तो इसी तरह से ये रिपीट होगा। देखो जितना भी वैल्यू आप यहाँ पे इनपुट करोगे ना, जैसे मैंने सेवन इनपुट करा तो अभी ये हमारा fact method seven times call होगा। सेवन टाइम्स कॉल होगा मतलब सेम लॉजिक रिपीट हो रहा, तो बस वही सेवन टाइम कॉलिंग में सेवन का Factorial आपको मिल जाएगा। तो इस काम को बिना लूप से Factorial के जरिए रिकर्सन मेथड से आप कर सकते हो। अगर ड्राई रन समझ में आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।